good morning children हमने last week किया था funic sound व, जिसमें आपने वर्ड्स किये थे सारे UG sound की UN sound की UCK sound ये वाले और EMP sound ये वाले ok, so next बब हमें करना है इसका जो fill in the blanks है बब हम वो करेंगे इसके learning john में इसमें है see the scene and fill in the blanks with missin vowel तो आपको पता है जो भी हम वोवल करते हैं next page पर उसी से related हमें work करना होता है तो यहाँ पर है अभी हमने कौन सा किया U, U वोवल हमने किया है तो इसमें कुछ आपको scene नजर आ रहे हैं एक boy है, एक hut है और sun तो H-U-T hut होता है S-U-N sun होता है आपको पता है फिर यह boy है यहाँ पर यह एक gun ले रहा है छोटी सी और यहाँ पर एक hen है और यह इसको follow कर रहा है तो अब हम इस scene को पढ़ते हैं देखते हैं यहाँ पर The sun, S-U-N तो हम यहाँ पर क्या बनाएंगे? S-U The sun is hot, a boy is standing outside a hut H-U-T hut He has a toy gun तो उसके पास क्या है? toy gun है He is running R-U-N-N-I-N-G Running He is running वह दोड रहा है After a hen एक मुर्गी के पीछे He is eating a bun तो next picture में यहाँ पर He is eating a bun B-U-N Bun means double roti He is eating a bun एक bun वो खा रहा है He is having fun और वो क्या कर रहा है? मस्ती कर रहा है F-U-N-FUN He is having fun यहाँ पर आएगा F-U-N-FUN वो मस्ती कर रहा है Next है हमारा Look at the picture and complete the sentence अब यहाँ पर है आप देखे एक cat है और उसके उपर बैठी है यह रग के उपर है ना? रग बोलते हैं नहीं इसे तो A cat is on the rug तो हम यहाँ पर लिखेंगे R-U-G रग यहाँ पर आपको hint box में भी दी हूँ है run, duck, pluck, rug तो यहाँ से रग हम यहाँ पर लिखेंगे फ्लावर्स फूलों को मत तोड़ो ठीके? तो यह आज आपका work है सारा आपको अच्छे से करना है U sound का work आपका A, E, I, O, U सारे sound के जो vowel sound है आपकी funic sound है यह आपके words हो चुके है next हम फिर आप अपनी book में से आगे का work करेंगे singular plural भी करेंगे चीके? तो आपने इसको अच्छे से पढ़ना है पहले पढ़ना है अच्छे से इसको फिर लिखना है ओके? बाई